सीधा स्क्रीन पर दिख रहा होगा कि अनिवार्य संस्था, मतलब nehru स्टेट को एक अनिवार्य इकाई के रूप में स्वीकार करते थे, मतलब स्टेट या अथॉरिटी जैसा कुछ होना चाहिए। और क्यों होना चाहिए, मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया था। इसलिए होना चाहिए ताकि जब व्यक्तिगत स्वतंत्रता के नाम पर कोई व्यक्ति, कोई समूह समाज में अराजकता, अशांति ये सब फैलाए तो उसके ऊपर क्या लगा सके, अंकुश। और इसका बेस्ट एग्जाम्पल मैंने आपको lockdown का दिया था कि भाई lockdown में कोरोना के खतरे को देखकर सरकार ने डिसीजन लिया कि आप घर के बाहर मत निकलिए बिना किसी जरूरी काम के। बट लोग यदि इस आधार पर घर के बाहर निकल रहे हैं कि मेरी व्यक्तिगत स्वतंत्रता है, मुझे घूमने की आजादी है, मुझे ये है, मुझे वो है, तो भाई आप अपनी व्यक्तिगत स्वतंत्रता के नाम पर दूसरे के जीवन, दूसरे के प्राण संकट में डाल रहे हो ना, इसका आपको अधिकार नहीं है। तो व्यक्तिगत स्वतंत्रता के नाम पर जब आप दूसरे का जीवन खतरे में डालोगे तो उस पर अंकुश लगाना जरूरी है। और अंकुश लगाने के लिए कौन होगा? राज्य। हम बार-बार कहते हैं कि व्यक्तिगत स्वतंत्रता तभी तक अच्छी है जब तक वो किसी और की स्वतंत्रता का हनन ना करे। एक और एग्जांपल समझिए, जैसे मैं कहूँ मुझे freedom of speech and expression, मतलब विचारों की अभिव्यक्ति की आजादी है कि मैं अपने विचार अभिव्यक्त कर सकूँ, और इसके नाम पर मैं माइक लेके कुछ भी देश विरोधी, समाज विरोधी या आपस में लड़वाने वाले भाषण देने लगूं, जिससे समाज में अराजकता और अशांति पैदा हो जाए। तो आप अपनी व्यक्तिगत स्वतंत्रता के नाम पर कुछ ऐसा कर रहे हैं जिससे सामाजिक व्यवस्था क्या हो रही है, बिगड़ रही है। इसका आपको अधिकार नहीं। आपकी व्यक्तिगत स्वतंत्रता तभी तक है जब तक सामाजिक व्यवस्था या किसी और की स्वतंत्रता उससे प्रभावित ना हो, तो आपको रोक दिया जाएगा। और सुनिए, मैं कहूँ कि भाई मुझे ना कुछ भी बोलने का अधिकार है, मुझे आ, कुछ भी करने का अधिकार है, तो मैं लाउड स्पीकर पे गाना बजाने लगूं और पड़ोस में कुछ बच्चे पढ़ रहे हैं जिनका एग्जाम है, तो अब गाने सुनने का मुझे अधिकार है, नो डाउट, बट उन बच्चों को भी तो पढ़ाई करने का अधिकार है शांति के साथ। तो गाने सुनने के चक्कर में, मतलब मेरी स्वतंत्रता के चक्कर में किसी और को जो अधिकार मिले हैं वो खत्म हो रहे हैं कि नहीं? तो फिर वो कंप्लेंट कर देंगे, पुलिस वाले आएँगे और मेरा गाना बंद करवा देंगे, और हो सकता है मुझे भी बंद कर दें ले जाके। तो ये दो बातें आपको जहन में रखनी है कि आपकी व्यक्तिगत स्वतंत्रता तभी तक है जब तक किसी और की स्वतंत्रता या सामाजिक व्यवस्था उससे प्रभावित ना हो। और यदि आप ऐसा करोगे तो उस पर अंकुश लगाने के लिए किसी का होना जरूरी है सर। इसलिए अनिवार्य संस्था के रूप में nehru जी ने राज्य की बात करी। एक तो यह बात हो गई, बट क्या केवल अंकुश लगाने के लिए राज्य होना चाहिए?
क्या केवल आपकी अराजकता को रोकने के लिए राज्य है? उसका कोई प्रोडक्टिव काम नहीं है क्या? बिल्कुल है। तो दोस्तों, nehru जी से जब पूछा तो उन्होंने बोला कि राज्य के कुल तीन प्रायोजन हैं, तीन पर्पस हैं कि क्यों राज्य को गठित किया जाना चाहिए। पहला पर्पस है विनियमनकारी, दूसरा सुरक्षात्मक और तीसरा कल्याणकारी। प्लीज समझिए ध्यान से, पहले सामान्य तात्पर्य समझिए, फिर मैं एग्जांपल दूंगा आपको। विनियमनकारी का क्या मतलब होता है? विनियमनकारी का मतलब होता है कि आपकी आपसी लड़ाई, संघर्ष, कटुता, इसकी स्थिति में आपके बीच की चीजों को सॉल्व कराना और समाज में एक सौहार्दपूर्ण माहौल सृजित करना, दैट इज कॉल्ड विनियमनकारी। रेगुलेटरी, इस तरह के रूल्स एंड रेगुलेशन बनाना कि समाज में दो लोगों के बीच में जो संघर्ष हो रहा है, जो टकराव हो रहा है, जिससे अशांति पैदा हो रही है, वो संघर्ष और टकराव ना हो। पहला तो ये सुनिश्चित करना, सुनते जाइए। पहला क्या सुनिश्चित करना कि समाज में संघर्ष और टकराव ना हो, ठीक। दूसरा सुरक्षात्मक, मतलब आपके जीवन में हर तरह की क्या उपलब्ध कराना, सुरक्षा, सुरक्षात्मक माहौल। ओके, यह भी राज्य का कर्तव्य है, बोलने की जरूरत नहीं है इसमें। तीसरा कल्याणकारी, मतलब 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 कमजोर, वंचित, शोषित, उत्पीड़ित, इन सभी को ध्यान में रखते हुए कुछ ऐसी योजना बनाना कि इनके जीवन में कुछ भला हो सके। रोटी, कपड़ा, मकान, स्वास्थ्य, शिक्षा, जीवन की बेसिक नीड पूरी हो सके कम से कम, तो ये कल्याणकारी काम करना। ये तीन पर्पस हैं। पहले तो मैंने आपको सामान्य तात्पर्य बताया, अभी एग्जाम्पल नहीं दिया, अभी दूंगा। क्या क्या बताया तीन आ, काम। पहला विनियमनकारी, मतलब इस तरह के नियमन करना, इस तरह के नियम बनाना कि समाज में किसी तरह का टकराव या संघर्ष ना हो। दूसरा, हर तरह की आपदा या इमरजेंसी की स्थिति में आपको सुरक्षा देना। और तीसरा, लोक कल्याणकारी काम सुनिश्चित करना, मतलब जनता का कल्याण हो, इस तरह की चीजें लागू करना। एग्जाम्पल समझो सर आप, कोरोना को लीजिए फिर से, और कोरोना में मुझे nehru बहुत याद आए। एग्जाम्पल सुनिए, nehru ने पहला पॉइंट क्या बोला कि राज्य को गठित करने का प्रायोजन क्या है, विनियमनकारी, मतलब समाज में संघर्ष की स्थिति में उसका निराकरण करवाना, बीच का रास्ता निकालना ताकि समाज आपस में लड़े ना। ये किसकी जिम्मेदारी है? राज्य की। अब सुनिए एग्जाम्पल, आपके साथ भी हुआ होगा, कोरोना आया, कोरोना आया तो lockdown लग गया, lockdown लग गया तो जो विद्यार्थी लोग हैं, या विद्यार्थी ले लो या हम लोगों को ले लीजिए, जो वर्किंग लोग हैं, हम सब कहीं ना कहीं रेंट देते थे। विद्यार्थी लोग अपने हॉस्टल में देते थे, पीजी में देते थे, हम लोग दुकान के मालिकों को रेंट देते हैं अपनी कोचिंग का। ठीक। अब जब lockdown लगा तो जो लैंडलॉर्ड थे और जो उनके किराएदार है, इनके बीच टकराव देखने को मिला। मिला कि नहीं मिला? अधिकांश जगह आपने देखा होगा। जो किराएदार है वो ये कह रहा था कि भैया मार्केट बंद है, बिजनेस बंद है, मेरी कोई कमाई नहीं हो रही है, शटर भी बंद है, दुकान भी बंद है, मैं बंद दुकान का किराया क्यों दूं? ये कौन बोल रहा था? किराएदार। क्या वो अपनी जगह गलत था? नहीं, अपनी जगह गलत नहीं था। मकान मालिक ये बोल रहे थे कि भैया जो दुकान है हमें उसकी किस्त चुकानी पड़ती है, हमारी किस्त तो चल रही है, lockdown में भी हमें किस्त देनी है, सरकार ने हमारी वो किस्त माफ कर दी क्या? नहीं। तो चूंकि हमा-, हमें तो हमारी किस्त देनी है, अतः तुझे भी तेरा किराया देना पड़ेगा, क्योंकि तेरे से किराया लेकर ही तो हम अपनी ईएमआई या किस्त भरते हैं। यदि तुझे दिक्कत है तो तू दुकान खाली कर दे। क्या लैंडलॉर्ड गलत है यहां पर? नहीं। मकान मालिक या दुकान मालिक भी गलत नहीं है। वो कह रहे हैं ना भाई कि आप खाली कर दो, खाली कर दो, पर आपका यदि सामान रखा है तो आपको रेंट देना पड़ेगा, क्योंकि हमें भी कहीं देना है। क्योंकि यहां अधिकांश यही होता है कि पहले किराया लिया जाता है और उसी से ईएमआई भरी जाती है, क्योंकि कोई भी आदमी बिल्डिंग या दुकान ऐसे खुद के पैसों से नहीं खरीद लेता, लोन लेके खरीदता है जनरली। और उनका मैकेनिज्म यही होता है कि किराया लेंगे उससे ईएमआई भरेंगे। तो ना तो लैंडलॉर्ड गलत है, उनने आपको विकल्प दिया खाली कर दो, और ना किराएदार गलत है कि भैया कमाई नहीं हो रही, कुछ हो ही नहीं रहा, कहां से दे दूं भाई, दुकान खुली हो और कमाई ना हो तो ये मेरा रिस्क है, बट दुकान ही नहीं खुल रही। यहां दोनों लोग गलत हैं क्या? नहीं, दोनों मजबूर हैं। तो इस चक्कर में समाज के इन दो घटकों के बीच पैदा हो गया क्या? संघर्ष। और nehru सिखा के गए थे कि संघर्ष की स्थिति में उसका निराकरण करने का दायित्व किसका है? राज्य का। क्या उस संघर्ष के निराकरण के क्रम में राज्य ने कोई कदम उठाया? नहीं, ना के बराबर। कायदे से क्या होना था या क्या हो सकता था? राज्य को बीच में आना था और बोलना था कि देखो मकान मालिकों, जब तक lockdown रहेगा, क्योंकि lockdown राज्य ने घोषित किया है ना, तो राज्य की जिम्मेदारी होनी थी नुकसान को उठाने की।
तो राज्य को यह बोलना था, देखो मकान मालिकों, जब तक lockdown रहेगा उतने महीने तक की तुम्हारी ईएमआई नहीं ली जाएगी। यदि वो ये बोल देते और ये शर्त आरोपित कर देते कि शर्त यह है कि तुम भी अपने किराएदार से किसी तरह का किराया और उसे परेशान नहीं करोगे, केवल ये रियायत राज्य दे देता, मतलब राज्य बीच में आ जाता। तो मकान मालिक को यदि रियायत मिल जाती तो वो क्या किराएदार पर दबाव आरोपित करता? नहीं। बताइए। या चलो राज्य के खजाने में ज्यादा पैसा नहीं है, विकासशील देश है हमारा, तो ये कह देते कि सुनो मकान मालिकों या दुकान मालिकों, तुम्हारी जो भी ईएमआई आती है जब तक lockdown रहेगा तुम्हें उसका हाफ देना है बस, अतः तुम किराया भी कितना लेना, हाफ लेना। तो सब थोड़ा थोड़ा बियर करते। भाई थोड़ा नुकसान किसने उठाया? राज्य ने, कि हाफ ईएमआई माफ करी, और थोड़ा नुकसान किसने उठाया? किराएदार ने, कि आधा किराया दिया। तो सब थोड़ा थोड़ा उठाते तो किसी एक पे भार नहीं आता। मैं एक एग्जांपल दे रहा हूं, बताइए ये टकराव इन दो इकाइयों के बीच आपने देखा या नहीं देखा? और राज्य बीच में नहीं आया, और इसका नुकसान पता क्या हुआ? कई लोगों का धंधा, कई लोगों का बिजनेस हमेशा के लिए खत्म हो गया, क्योंकि वो बंद दुकान का किराया देने में सक्षम नहीं थे। कईयों ने बेचारों ने lockdown के कुछ पहले ही इन्वेस्टमेंट किया था, यहां वहां से पैसा लेके नया बिजनेस सेटअप डाला ही था और फिर lockdown लग गया, और उन बेचारों को अपना वो नया सेटअप बंद करना पड़ा क्योंकि बंद दुकान का वो किराया नहीं दे सकते थे। कितनों का जीवन तबाह हो गया, हुआ या नहीं हुआ बताइए? Are you getting my point? और समाज में क्या पैदा हुआ? संघर्ष और टकराव। इससे क्या हुआ, lockdown के बाद भी इन दो घटकों के बीच कभी मधुर संबंध नहीं हो पाए। अब किराएदार मकान मालिक को उसकी तरह देखता है, विलन की तरह, और मकान मालिक ऐसा देखता है कि इससे ज्यादा से ज्यादा ले लूं, नहीं तो फिर lockdown वॉकडाउन लग गया तो फिर कुछ हो जाएगा कांड। एक अविश्वास पैदा हो गया दोनों के बीच। तो समाज के दो घटक जिन्हें दोस्त होके रहना था, एक दूसरे का सहयोगी होके रहना था, एक दूसरे के विरोधी हो गए। हाँ या ना? यह है nehru की प्रासंगिकता। और सुनिए, सुरक्षात्मक बताने की जरूरत नहीं है। देश की जनता, प्रदेश की जनता के जीवन में जब जब किसी भी तरह का कोई संकट आएगा तो सुरक्षात्मक एक प्राचीर, एक वातावरण देने के लिए किसकी जिम्मेदारी है? राज्य की। जैसे कोरोना का ही एग्जाम्पल लो, वैक्सीन और ये सब राज्य ने दिया ना आपको, सुरक्षा प्रदान करी। और तीसरा कल्याणकारी, इसका उल्लेख तो आपके संविधान में भी है कि राज्य का स्वरूप क्या होगा, कल्याणकारी।
उसकी जो पॉलिसी होगी उसमें जन कल्याण की बातों को, योजनाओं को शामिल किया जाएगा। यदि ये तीनों चीजें नहीं हैं, और जिसमें मैंने कहा है फर्स्ट वाली बहुत इंपॉर्टेंट, दोस्तों राज्य को या स्टेट को ये देखना चाहिए कि समाज में कौन-कौन से मुद्दे हैं जिसमें समाज के दो घटक आपस में लड़ रहे हैं। और कई बार जैसा मैंने कहा स्थितियाँ ऐसी बन जाती हैं कि गलती दोनों की मजबूरी रहती है। ऐसी जगह पर स्टेट को बीच में आना चाहिए या बीच का रास्ता निकालना चाहिए। बातें क्लियर हैं। जैसे कई जगह मैंने देखा कि मुख्यमंत्री साहब ने शायद ये बोला था कि हॉस्टल के मालिक जो हैं वो बच्चों से रेंट नहीं लेंगे, या ऐसी कुछ मांग हो रही थी उनसे, मांग हो रही थी या उन्होंने घोषणा कर दी थी, घोषणा भी की थी, ओके ओके, बट फिर वही बात,
घोषणा भी की है।
आधा किराया बोला था।
बहुत बात देर हो गई थी ये सब होते होते। और, और फिर वही बात, केवल हॉस्टल के लिए बोला था,
और इसमें सर निजी हॉस्पिटल वाले तो बोल ही नहीं रहे थे ना।
ठीक है, और दूसरा हॉस्टल वालों को क्या रियायत दी तुमने? हम कह रहे दोनों का सोचना है ना, वो भी कोई समाज का कोई अपराधी थोड़ी है, जो हॉस्टल का मालिक है उसे भी कहीं रेंट देना, उसे भी ईएमआई देना, आपने वो कितना माफ करवाया। खैर, तो ये कुछ बातें हैं जो थोड़ा समझने योग्य हैं। तो राज्य संबंधी विचार nehru के ये थे। बातें क्लियर हैं?